आप लोगों तो बहुत तरीके से बड़ी बनाए होंगे, जैसे कि मूंग दाल का बड़ी, चना दाल का बड़ी और मसाला बड़ी, बहुत तरीके से बड़ी बनाए होंगे। लेकिन मैं आपको आज न्यू तरीके से बड़ी बना के दिखाऊँगी आलू बड़ी। आलू बड़ी कैसे बना जाता है, वीडियो को फुल वॉच करिए, तब आपको समझ में आएगी। थोड़ा लॉन्ग वीडियो है, लेकिन फुल वॉच करिए और बहुत ही अच्छा बनेगा और आप ना एक साल तक भी इसको स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और एकदम वाइट बनेगा, क्रिस्पी बनेगा और परफेक्ट बनेगा। मेरा हिसाब से आप जैसे मैं आपको जैसे बताऊंगी ना, ऐसे आप बनाइए, परफेक्ट बनेगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ आलू बड़ी का कैसे बनाते हैं और आपको मैं दिखाऊंगी फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिए। अगर मेरा बड़ी बनाना का तरीका आप लोगों को अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। वीडियो को फुल वॉच करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो ये देखिए, मैंने दाल को ओवरनाइट भिगा दिया था, बाद चार से पाँच घंटा भिगा देंगे। तो ये ना उड़द का दाल 200 ग्राम दाल मैंने लिया है और पहले से ही मैंने भिगो के रख दिया था। तो ये देखिए, बस उसको ना वॉश करेंगे, एक बार ही वॉश करेंगे, ज़्यादा उसको वॉश नहीं करेंगे, नहीं तो हल्का नहीं बनेगा बड़ी। तो देखिए एक बार वॉश कर दिया और ये देखिए पूरा भीग चुका है अच्छा से। तो उसको ना क्या करेंगे, आ, एक मिक्सी जार लेंगे और तो मिक्सी जार में दाल को डालेंगे। तो फुल करके ना नहीं डालेंगे, तो इस तरीके से ना हल्का मतलब जगह रखेंगे। तो मैंने आधा डाला है दाल और कवर लगा देंगे, ज़रूरत का हिसाब से थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस तरीके से पीस के तैयार करेंगे। तो मिक्स को ना रुक रुक के चलाएंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा से पीस पीस गया। तो ये देखिए, तो इस तरीके से सारा बैटर को तैयार करेंगे और ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, ज़्यादा पानी डालेंगे ना तो पतला हो जाएगी, तो हमारा बॉडी अच्छा नहीं बनेगा। इस तरीके से बैटर होना चाहिए। तो ऐसे ही जितना भी दाल है ना ऐसे पीस के तैयार करेंगे। तो मैंने ना तीन बार पीसा है और मेरा छोटा मिक्सी जार है इसलिए। तो ये देखिए सारा मैंने पीस के तैयार कर दिया और ये देखिए इस तरीके से ना कंटिन्यू चलाते जाइए दस मिनट तक और दस मिनट कंटिन्यू चलाना है। और उसके बाद ना क्या करेंगे मैं आपको आगे बताऊंगी। तो ये देखिए, और जितना इसको ना फेंटेंगे उतना ही हल्का बनता है हमारा बॉडी बा बॉडी। तो देखिए मैंने 10 मिनट तक उसको ना कंटिन्यू चलाया। उसके बाद ना लीड दे के ना दो घंटा के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे और अभी तक गर्म है, थोड़ा हल्का ठंडा हो जाएगा और दो घंटा में ये रेडी हो। तो ये देखिए मैंने 500 आलू लिया और छिलका को ना क्लीन करके लिया, बॉयल वाला आलू है। पहले से मैंने आलू को बॉयल करके उसको ठंडा कर लिया है। अच्छा से गरम आलू बिल्कुल भी नहीं लेना है, आलू को ना ठंडा करके ही लेंगे। तो बिल्कुल मेरा आलू ठंडा है। तो 200 ग्राम दाल में आधा के जी आलू इसमें मिलाएँगे। तो आलू को ना मैंने कद्दूकस करके लेंगे। तो इस तरीके से ग्रेटर होता है तो ग्रेटर से भी आप ग्रेट कर सकते और आप ना पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते, हाथों से भी मैश कर सकते, लेकिन एकदम मैश होना चाहिए। तो इस तरीके से ग्रेटर से ग्रेट करने से बहुत ही अच्छा होता है। तो ये देखिए पूरा मैंने ग्रेट कर दिया सारा आलू को और अच्छा से ना हाथों से मैश कर देंगे। तो चलिए प्लेट एक तैयार करेंगे। आप ना पॉलीथीन से भी बड़ी बना सकते, तो मैं ना प्लेट में दिखाऊंगी और प्लेट में मुझे सुविधा होगा और घर में बड़ी डाल दूंगी और धूप में लेकर रख दूंगी, सूख जाएगी। तो देखिए एक प्लेट लिया और इस तरीके से ना ऑयल से ग्रीस करेंगे अच्छा से। ऑयल ग्रीस करने से बड़ी जब सूख जाएगी ना अपने आप खुल जाएगी, बहुत ही आसानी से निकल आएगी। तो इसलिए प्लेट को अच्छा से ग्रीस करेंगे ऑयल से। तो ये देखिए दो घंटा हो चुका है फ्रेंड्स। तो ये देखिए हल्का ना फ्लॉपी हो चुका है। तो ये देखिए और ठंडा भी हो गया अच्छा से। और फिर से ना 10 से 15 मिनट कंटिन्यू चलाते जाइए और जो बैटर का ना कलर चेंज हो जाएगी, एकदम वाइट हो जाएगा और फ्लॉपी हो जाएगा। जितना हम इस तरीका से फेंटेंगे ना उतना ही हल्का बनेगा हमारा बड़ी। तो इस तरह से कंटिन्यू चलाते जाइए कंटिन्यू। तो ये चीज़ तो मेहनत होता है बड़ी बनाने में, हाथ तो थोड़ा दर्द होने लगेगा। तो बहुत दिन तक चलता है ना, मतलब एक साल भी आप एक बार बनाए एक साल तक स्टोर करके रख के खा सकते हैं। तो मेहनत एक बार ही करना पड़ेगा, तो इसलिए कंटिन्यू चलाते जाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स पूरा एकदम व्हाइट हो गया ना, पूरा फ्लॉपी भी हो गया एकदम हल्का। देखिए देखने से ही पता चल रहा है। तो इस तरीके से 10 से 15 मिनट कंटिन्यू चलाए तो अपने आप व्हाइट हो जाएगा और एकदम फ्लॉपी हो जाएगा और ना डबल हो जाता है। तो ये देखिए बस आपको ना चेक करके मैं आपको दिखाऊंगी फ्लॉपी हुआ कि नहीं। और एक तरीका है बहुत ही आसान है। तो ये देखिए मैंने एक कटोरी में ना पानी लिया। तो ये देखिए एक कटोरी में पानी लिया और उस कटोरी व पानी के अंदर इस तरीके से थोड़ा सा बैटर डालेंगे। तो ये देखिए ऊपर टहल रहा है ना, तो इसका मतलब एकदम परफेक्ट है हमारा ये बैटर। तो अभी क्या करेंगे, इसमें मिला देंगे आलू, जो मैश किया हुआ बॉईल किया हुआ आलू मिला देंगे और इसमें कुछ मसाला यूज करेंगे व डालेंगे। तो बस इस तरीके से तो इसमें मिलाएँगे स्वाद अनुযাयी नमक डालेंगे पहले। तो ये देखिए मैंने नमक डाल दिया और और थोड़ा नमक डालेंगे क्योंकि कम लग रहा है मुझे। बस देखिए डाल दिया नमक और उसके बाद ना इसमें डालेंगे हींग। तो ये देखिए मैंने आधा चम्मच करीब हींग लिया। हींग है तो आप ज़रूर ऐड करिए। और आधा चम्मच जीरा और उसके बाद देखिए चिली फ्लेक्स मैंने डाल दिया। ये ना रोस्टेड वाला चिली फ्लेक्स है। मैंने मिर्ची को हल्का गर्म कर लिया और उसके बाद कूट के लिया। बस अच्छा से मिक्स कर देंगे। आप ना इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन अदरक लहसुन का पेस्ट डालने से ना बड़ी का कलर चेंज हो जाता है और व्हाइट नहीं दिखेगा, तो इसलिए मैंने नहीं डाला। आप चाहिए तो इसमें डाल सकते हैं, मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हो। और बस उसके बाद अच्छा से फिर से मिक्स करेंगे पाँच से सात मिनट तक। तो ये देखिए मैंने अच्छा से मिक्स कर दिया और एक ना ग्लास लिया, ग्लास का अंदर पाइपिंग बैग रख दिया।
और अच्छा से पाइपिंग बैग के अंदर इस तरीके से भरेंगे आराम से। तो ये देखिए बेटर को मैंने इस तरीके से भर दिया।
आप ना जो तेल का पैकेट होता है उसी से भी बना सकते हैं। आपका पास पाइपिंग बैग नहीं है तो तेल का पैकेट लेके उसी में भी आप बना सकते हैं। इस तरीके से ग्लास में डाल के उसमें भर के थोड़ा सा नीचे साइड कट लगा के और इस तरीका से ना आप बड़ी आराम से शेप दे सकते हैं। आप ना हाथों से भी गोल गोल बना सकते हैं, लेकिन हाथों से लेट होता है और पाइपिंग बैग से जल्दी होता है और शेप भी एक जैसे होता है और देखने में थोड़ा अच्छा भी लगता है, एकदम गोल गोल आएगी और हाथों में थोड़ा शेप अच्छा नहीं होता है। तो ये देखिए इस तरीका से हम बड़ी बनाएँगे। तो ये देखिए इस तरीका से है ना, बहुत ही आसान और एकदम इजी है। तो आप ना पॉलीथिन से भी आप बना सकते हैं डायरेक्ट और धूप में जाके आप डाल सकते हो, लेकिन बहुत ही धूप हो रहा है इसलिए मैं किचन में ही एक प्लेट में बना के आपको दिखाऊँगी और उसके बाद मैं लेके धूप में रख दूँगी। तो इस तरीका से तो है ना कितना इजी फ्रेंड्स। और एक बार में ही बहुत सारा बड़ी आप इस तरीका से बना सकते हैं। तो ये देखिए एक बार मैंने पाइपिंग में डाला और इस तरीका से देखिए सारा बड़ी को मैंने धूप में आके सुखा दिया। तो ये देखिए छत का ऊपर मैंने आके रख दिया। तो इस तरीके से तो ये देखिए, और एक साथ दो दिन लगता है और धूप ज़्यादा होगा तो दो दिन में सूख जाएगी और हल्का हल्का धूप होगा तो तीन दिन लग सकता लग सकता है। और बड़ा बड़ी बनाएँगे ना तो ज़्यादा दिन लगेगा, मतलब तीन दिन लग जाएगी। और छोटा बड़ी इस तरीके से बनाएँगे तो दो दिन में ये मेरा सूख गया। तो ये देखिए और कितना आसानी से ये निकल जा रहा है। ये देखिए जैसे सूख जाएगी ना ये अपने आप खुल जाता है प्लेट से। तो बस इस तरीका से तो ये देखिए कितना आसानी से निकल जा रहे हैं। बस ऐसे ही आप घर पे बड़ी बना के पूरा एक साल तक आप स्टोर करके रख सकते हो, कुछ खराब नहीं होने वाला एकदम।
तो ये देखिए मैंने सारा बड़ी को निकाल कर रख दिया एक जगह में बा एक प्लेट में। तो ये देखिए पूरा परफेक्ट बना है, एकदम क्रिस्पी और हल्का। ये देखिए देखने से ही पता चल रहा है। तो इस तरीके से आप बना के स्टोर कर सकते हैं। तो मैंने ना एक जार लिया, तो ये देखिए, और जार में ना मैं रख दूंगी और बहुत दिन तक चलेगा। तो ऐसे ही आप बनाए घर में, बहुत ही आसानी से बन जाता है ना, कितना इजी। तो ये देखिए मैंने भर दिया। तो मेरा आप लोगों को मेरा बड़ी बनाने का तरीका कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। वीडियो को फुल वॉच करिए। आज के लिए टाटा, जय जगन्नाथ।